मेरे प्यारे फ्रेंड्स, सो गाइस वीडियो आज के हमारी दो ipo पे है। फुल डिटेल्स में बताऊंगी, वीडियो को स्किप मत करिएगा क्योंकि कुछ भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए मिस हो सकती है। तो गाइस देखिए, कुछ ipo मैं जो लेकर आती हूँ ना, तो मैं पूरा डीपली बताती हूँ आप लोगों को, जो मतलब मैंने पढ़ा होता है न्यूज़ में, जो उसकी रिपोर्ट निकल कर आई होती है। ऐसा नहीं है कि कुछ भी आप की पॉइंट सुन लो, कहीं से भी सुन लो, हाँ जी जी चल दिया, हमने इसमें इन्वेस्ट कर दिया। फुल वीडियो वॉच करा करो, वीडियो को स्किप मत करिए। कोई भी इंपॉर्टेंट, जैसे कि मैंने आपको बताया, इन्फॉर्मेशन मिस हो सकती है। सो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारा ipo निकल कर आया है गाइस जाना स्मॉल फाइनेंस बैंक का। आप कहीं पे भी चेक कर सकते हो, मिंट पे जाकर रिपोर्ट चेक कर सकते हो, जी बिजनेस पे, सीएनबीसी टीवी पे, मनी कंट्रोल पे, द इकोनॉमिक टाइम्स पे। ठीक है गाइस, तो मैं आप लोगों को बताती हूँ कि नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी है एनबीएफसी, जो कि जन स्मॉल फाइनेंस बैंक के शेयर की आज डोमेस्टिक मार्केट में निराश करने वाली एंट्री हुई है। एंड इसका ipo ओवरऑल देखा जाता है कि 19 टाइम से भी अधिक सब्सक्राइब हुआ था। गाइस ipo के दौरान, मतलब आप कह सकते हो ipo के तहत चार सौ चौदह रुपये के भाव पर शेयर जारी हुए। एंड आज BSE पर इसकी तीन सौ छियानवे रुपये और एनएसई पर इसकी तीन सौ छियानवे रुपये के भाव पर एंट्री हुई। यानी कि ipo इन्वेस्टरों को कोई लिस्टिंग गेन नहीं मिला है, बल्कि लिस्टिंग पर उन्हें फोर परसेंट से अधिक घाटा हो गया। हालांकि डिस्काउंट पर लिस्टिंग के बाद शेयर ऊपर चढ़े, लेकिन तेजी मामूली ही रही है। एंड गाइस ये जो शेयर उछले हैं ना, तीन सौ सत्तानवे रुपये पचानवे पैसे पे पहुंचे हैं एंड वहीं थ्री पॉइंट एटी सेवन प्रतिशत तक का घाटा भी इन्वेस्टर को देखने को मिला है। जन स्मॉल फाइनेंस बैंक का 570 करोड़ रुपए का ipo सब्सक्रिप्शन के लिए 7 से 9 फरवरी तक खुला हुआ था एंड इस ipo को इन्वेस्टरों का अच्छा रिस्पांस भी मिला था। ओवरऑल देखा जाता है तो 19.89 टाइम सब्सक्राइब हुआ था इसको स्टॉक। जैसे कि क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशंस बायर्स का हिस्सा 39.81 टाइम्स एंड नॉन इंस्टीट्यूशनल का हिस्सा 26.13 टाइम्स एंड इन्वेस्टरों का हिस्सा 5.70 टाइम्स तक बढ़ा हुआ था। ऐसे इस ipo के तहत चार सौ बासठ करोड़ रुपए के नए शेयर जारी हुए हैं। इसका अलावा दस रुपए की फेस वैल्यू वाले एक सौ आठ करोड़ रुपए के मतलब छब्बीस लाख आठ हजार छह सौ उनतीस शेयरों की ऑफर फॉर सेल विंडो के तहत बिक्री हुई है। ऑफर फॉर सेल का पैसा शेयर बेचने वाले शेयर होल्डर्स को मिला है। वहीं नए शेयरों के जरिए जुटाए गए पैसों का इस्तेमाल बैंक के टी वन मतलब टायर वन कैपिटल बेस को बढ़ाने और ipo से जुड़े खर्चों को भरने में होगा। गाइस जुलाई 2006 में बनी है ये company Jan small finance bank and M M S M E loan and affordable housing loan NBFC term loan, FD के अगेंस्ट लोन एंड दो पहिया लोन, गोल्ड लोन ये सब प्रोवाइड कराती है। इस मार्च 2023 तक के आंकड़ों के हिसाब से देश के 22 राज्यों और दो यूनिट टेरिटरीज में इसके 754 बैंक आउटलेट्स हैं, जिसमें से दो सौ बहत्तर तो दूर दराज गाँव में हैं। या देखिए कंपनी के फाइनेंशियल सेहत की बात करें तो 2021 में इसे 72.26 करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट हुआ था एंड वहीं 2022 में मुनाफा थोड़ा कम होकर 17.47 करोड़ रुपए पे आ गया था, लेकिन वहीं फाइनेंशियल ईयर 2023 में 255.97 करोड़ रुपए पहुंच गया। इस दौरान कंपनी का रेवेन्यू सालाना 16% से अधिक सीएजीआर से उछलकर 3699.88 करोड़ रुपए पे पहुंच गया है। करंट फाइनेंशियल ईयर 2023-24 की बात करें तो अप्रैल सितंबर 2023 में इसे 213.22 करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट और 2215.57 करोड़ रुपए का रेवेन्यू हासिल हो चुका है। तो गाइस फाइनेंशियल सेहत अच्छी है। हाँ, भले ही मार्केट में इसकी फीकी एंट्री हुई है, लेकिन आप इसको अपनी नज़र में लेकर चल सकते हैं। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट ipo की। सो गाइस हमारा नेक्स्ट ipo निकल कर आता है capital SFB का ipo. गाइस जो हमारे capital SFB का ipo है, देखिए ये भी non banking non banking finance company है, ठीक है। इस इसकी शेयरों की लिस्टिंग आज के दिन आ, मतलब उसका ipo ipo ने इन्वेस्टरों को निराश कर दिया है। इसका ipo भी ओवरऑल फोर टाइम्स से भी अधिक सब्सक्राइब हुआ था। गाइस ipo के तहत 468 रुपये के भाव पर शेयर जारी हुए थे एंड BSE पे इसकी चार सौ पैंतीस रुपये पे एंट्री हुई है एंड एससी पे चार सौ तीस रुपये की एंट्री हुई है, जिससे कि ipo इन्वेस्टरों को कोई लिस्टिंग गेन नहीं मिला है, बल्कि लिस्टिंग पर उन्हें सेवन प्रतिशत से अधिक घाटा हो गया है। हालांकि डिस्काउंट पर लिस्टिंग के बाद शेयर ऊपर चढ़े हैं एंड उछल कर चार सौ इक्यावन रुपये पचपन पैसे पर पहुंचे हैं एंड अब ipo निवेशकों को थ्री पॉइंट फिफ्टी वन परसेंट तक का घाटा हुआ है। कैपिटल स्मॉल फाइनेंस का पाँच सौ तेईस पॉइंट जीरो सेवन करोड़ रुपये का ipo सब्सक्रिप्शन के लिए सात से नौ फरवरी तक खुला हुआ था। ipo को निवेशकों का शानदार रिस्पांस मिला था। एंड ओवरऑल देखा जाता है कि फोर पॉइंट सेवनटीन गुना सब्सक्राइब हुआ था, जिसमें क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशन को सिक्स पॉइंट एटी सिक्स एंड उनका हिस्सा भरा हुआ था, इंस्टीट्यूशन का फोर पॉइंट ट्वेंटी थ्री हिस्सा भरा हुआ था एंड इन्वेस्ट रिटेल इन्वेस्टर जो होते हैं उनके लिए टू पॉइंट सिक्सटी जो हिस्सा है टाइम्स मतलब वो भी भरा हुआ था। ये देखिए इस ipo के तहत देखा जाता है कि 450 करोड़ की शेयर नहीं जारी हुआ है एंड दस रुपये की फेस वैल्यू पे 73.07 करोड़ रुपये पंद्रह लाख इकसठ हज़ार तीन सौ उनतीस शेयरों की ऑफर फॉर सेल बिक्री हुई है। ऑफर फॉर सेल का पैसा तो शेयर बेचने के लिए शेयर होल्डर को मिला, लेकिन देखा जाता है कि शेयर के जरिए जुटाए गए पैसों का इस्तेमाल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाने, कर चुकाने और वर्किंग कैपिटल की जरूरतों को पूरा करने के लिए, आपको कॉर्पोरेट उद्देश्यों को पूरा करने के लिए किया जाएगा।
गाइस अगर मैं कंपनी के बारे में बताऊं तो देखिए 2015 में capital small finance bank ये जो देश की पहली नॉन एनबीएफसी मतलब non NBFC micro finance entity बन गई है, जिससे अब एनएफबी जो N S sorry A S A F B ठीक है ए एफ बी का लाइसेंस मिला है। एंड इसकी गांव और जो भी इलाके हैं दूर दराज वाले उसमें दमदार मौजूदगी देखने को मिले। एंड इसका टारगेट मिडिल इनकम सेगमेंट पर जिनके सालाना आय फोर से लेकर फिफ्टी लाख रुपए हमने इसके देश के पांच स्टेट और एक यूनिट टेरिटरी में मौजूद किया है। इसका देखा जाता है मेन ऑफिस मतलब मुख्यालय पंजाब के जलंधर में है। गाइस देखिए कंपनी के फाइनेंशियल सेहत की बात करूँ तो 2021 में इसको 40 करोड़ रुपए का प्रॉफिट हुआ था, वहीं बढ़कर 2022 में बासठ करोड़ रुपए पहुंच गया। 2023 में और बढ़ा तिरानवे रुपये तक, मतलब twenty three point sixty crore रुपये पे पहुंच गया। एंड गाइस 14 परसेंट की सीजीआर के साथ इसके मतलब उसकी जो चक्रवृद्धि जो हमारा रिवेन्यू है, सॉरी सीएजीआर जिसको बोलते हैं, वो भी 725 करोड़ रुपये पे पहुंच गया। एंड 2023-24 की बात करें तो इसका जो रिवेन्यू है और जो इनकम है गाइस देखिए इनका जो प्रॉफिट है सॉरी वो fifty four point thirty nine crore पे रहा है। एंड उसका जो रेवेन्यू है चार सौ पंद्रह पॉइंट ट्वेंटी टू करोड़ रुपये पे हासिल हो चुका है। तो गाइस दोनों के ही मतलब कह लो एंट्री फी की रही है, लेकिन इनके जो रिजल्ट्स हैं इनका अगर हम देखें तो इनका फंडामेंटल काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। ऑल ओवर परफॉर्मेंस दोनों ही बैंक की एनबीएफसी से है, the non micro finance bank है। तो आप दोनों को ही अपने रडार लेवल पे लेकर चल सकते हैं। कंपेयर करें कौन सा कौन सा ipo वाला बैंक आपका अच्छा है, आप उसके अंदर इन्वेस्ट करके चल सकते हैं। बाकी इस दोनों की इन्फॉर्मेशन मैंने फुल डिटेल एनालाइज आप लोगों को बता दिया है। बाकी इन्वेस्ट तो आप लोगों को करना है तो स्टडी भी आप लोगों को खुद से करके चलना होगा। मैं अपने हिसाब से जो आपके लिए इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स लेकर आ सकती थी मैं वो लेकर आई हूँ, मैंने आपको बताया है। तो आप कहीं पर भी जाकर अगर आपको लगता है थोड़ा बहुत डाउट है, ठीक है, ऐसा नहीं है कि वीडियो सुनो और आप इन्वेस्ट कर दो, खुद से भी चेक करा करो कहाँ पर क्या न्यूज़ निकाल कर आ रही है, कहाँ पर आप क्या चीज़ें चेक कर सकते हो। बाकी गाइस मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Good bye guys, thank you. Channel को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।